Hello guys, welcome back to my channel. आपको वीडियो के टाइटल से ही पता चल गया होगा हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो आज हम पढ़ने वाले हैं class 10th की NCERT, जिसमें हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 12, उसका थर्ड क्वेश्चन। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये क्वेश्चन दिखने में कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन एक्चुअल में इजी है। जैसे जैसे आप करेंगे आपको पता चलेगा। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है? The given figure depicts an archery target marked with its five scoring regions. It means white एक scoring region है, black, blue, red, gold. The diameter of the region representing gold score is 21 centimeter. इसने कहा है कि जो गोल्ड वाला एरिया है, मतलब जो गोल्ड वाला सर्कल है, उसका डायमीटर क्या है? 21 सेंटीमीटर है। And each of the other bands is 10.5 centimeter wide. It means ये जो बैंड है, ये मैं आपको करके बता देती हूँ, इसे कहते हैं बैंड। ये बैंड कितना वाइड है? 10.5, इसकी चौड़ाई है 10.5। अब इसने क्या बोला है? तो इसने बोला है find the area of each of the five scoring regions. It means, तो इसने बोला है जितने भी पांच ये जो कलर हैं उनका एरिया निकालना है। वाइट कितने को कवर कर रहा है, ब्लैक कितने को कवर कर रहा है, ब्लू कितने को कवर कर रहा है, रेड कितने को कवर कर रहा है और गोल्ड कितने को कवर कर रहा है। तो हम वन बाय वन करेंगे और ज़्यादा सोचना मत कि ये कैसे होगा, ये कैसे होगा। आप एक कलर निकाल रहे हो तो उसी पे ध्यान रखना। तो फर्स्ट हम बात करेंगे गोल्ड की। तो गोल्ड का एरिया निकालना है तो गोल्ड तो क्या है, पूरा सर्कल है। पहले हम डायग्राम बना लेंगे, सिर्फ गोल्ड वाले को बनाएंगे। तो यहाँ पे गोल्ड बना दिया। अब यहाँ पे देखो कि जो गोल्ड है उसका डायमीटर क्या है, 21 सेंटीमीटर। तो डायमीटर 21 सेंटीमीटर है तो रेडियस क्या होगा, डायमीटर का हाफ, तो ये कितना आ जाएगा, 10.5 सेंटीमीटर। ये आ गया, तो 10.5 आ गया इसका रेडियस। तो हमें निकालना है एरिया। तो एरिया ऑफ गोल्ड क्या होगा, पाई आर स्क्वायर। आपको पता ही है सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। तो पाई की वैल्यू क्या होगी, 22/7। अगर क्वेश्चन में आपको पाई की वैल्यू 3.14 नहीं दे रखी है तो हमेशा 22/7 यूज करें। अब देखो आर क्या है, अभी निकाला हमने 10.5, 10.5 इंटू 10.5। अब देखो ये हटाया तो यहाँ पे 10 आ जाएगा, ये हटाया तो यहाँ पे 10 आ जाएगा।
अब कैसे आया ये भी बता देती हूँ, अगर किसी को नहीं पता बाई चांस। पॉइंट के बाद कितना नंबर है? एक, तो एक ज़ीरो आ जाएगा और उसके आगे आप वन लगा दो। अगर मान लो दो नंबर होते तो दो ज़ीरो आते, फिर वन लगाते। तो यहाँ पे एक ही नंबर था तो एक ही ज़ीरो लगाया और उसके आगे वन लगा दिया। तो इसको साफ तरीके से लिख देते हैं, twenty two by seven into one zero five into one zero five और नीचे आ गया टेन इंटू टेन हंड्रेड। अब देखो सेवन की टेबल में वन हंड्रेड फाइव आता है, हाँ आता है। सेवन वन जा सेवन, थ्री बचा सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फिफ्टीन। अब देखो ये और भी कट रहा है, फिफ्टीन से मैं ये काट दूंगी, देन ये यहाँ से भी कट रहा है, लेकिन आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप पहले जो आ गया उसको तरीके से लिख दो। अब आप बोलोगे ऐसा क्यों, आप काटा पीटी करोगे फिर नीचे कुछ और आएगा, फिर देन आपको डिवाइड करना पड़ेगा, वहाँ टाइम लगेगा। तो नीचे अगर जब जीरो जीरो होता है तो इट्स बेटर कि आप न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कर दो और डेसिमल लगा दो। तो हम न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, तो twenty two into one zero five into fifteen ये होता है three four six five zero upon hundred. अब देखो ज़ीरो से ज़ीरो तो ये आ गया three four six five upon ten और ये आ जाएगा हमारा न्यूमरेटर को आप सेम लिख दो तो डेनोमिनेटर में कितने ज़ीरो, एक, तो एक के बाद क्या आ जाएगा, पॉइंट आ जाएगा, और ये एरिया है तो आ जाएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। तो हमारा आंसर आ गया गोल्ड का three four six point five centimetre square, three hundred forty six point five centimetre square. तो ये आ गया हमारा एरिया ऑफ गोल्ड। अब नेक्स्ट किस कलर पे जाएंगे हम, रेड पे। अब रेड को देखो, ये है रेड, ये है गोल्ड। हमें पता है डायमीटर गोल्ड का टेन पॉइंट फाइव, हमें बैंड की विड्थ भी पता है, हमें गोल्ड का रेडियस पता है, लेकिन हमें ये भी पता है ये कितना था, ten point five, ten point five. मुझे गोल्ड का एरिया भी पता है, लेकिन मुझे निकालना क्या है, मुझे निकालना है ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट निकालना। अब ये कैसे निकालेंगे, देखो अगर मैं पूरे पूरे सर्कल में से ये गोल्ड वाला पार्ट हटा दूं, ये हटा दूं, तो यही वाला एरिया बचेगा। तो हम यही करेंगे। तो हम पहले क्या करेंगे, पहले पूरे रेड का एरिया निकालेंगे। क्या करेंगे, पहले निकालेंगे एरिया ऑफ रेड, फिर उसमें से हम क्या कर देंगे, ये वाला पार्ट हटा देंगे। तो ये वाला पार्ट क्या है हमारा, एरिया ऑफ गोल्ड।
तो क्या बचेगा? ये वाला पार्ट बचेगा। तो यही तो निकालना था हमें। तो यही हमारा क्या है? एरिया ऑफ रेड पार्ट। ये हमारा रेड पार्ट है और ये हमारा पूरा रेड सर्कल है। तो इसको मैं अब साफ तरीके से लिख देती हूँ। तो ये मैंने साफ तरीके से लिख दिया है। तो इसको सॉल्व करते हैं। एरिया ऑफ रेड सर्कल, तो क्या होगा formula? Pi r square. Area of gold circle, ये हमें पता है, हमने निकाला था अभी। एरिया ऑफ गोल्ड सर्कल क्या आया था? वो आया था 346.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब आर की वैल्यू क्या है? देखो रेड वाला सर्कल का रेडियस यहाँ से लेकर यहाँ तक का होगा, तो 10.5 प्लस 10.5 क्या होता है? 21। तो रेड वाले का रेडियस क्या होगा? 21 सेंटीमीटर। तो पाई क्या हो गया? 22/7 इंटू 21 का स्क्वायर माइनस 346.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। यहाँ से भी सेंटीमीटर हटा देते हैं, बार बार लिखना पड़ेगा क्योंकि, तो मैंने यहाँ पे सेंटीमीटर हटा दिया ताकि बार बार लिखना ना पड़े। आप लिख सकते हैं दोनों साइड, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इसको सॉल्व करेंगे, 22/7 इंटू 21 इंटू 21, 7 3 जा 21, ये तो कट गया, यहाँ पे आ गया 346.5। अब इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो 22 को मल्टीप्लाई किया 21 से, उसको मल्टीप्लाई किया 3 से, तो आया 1386। अब इसको माइनस करना है हमें 346.5 से, तो इन दोनों को माइनस किया तो आ गया 1039.5 सेंटीमीटर का स्क्वायर। तो जो रेड रीजन था उसका एरिया क्या आ गया? 1039.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमने गोल्ड का एरिया निकाल दिया, रेड का एरिया निकाल दिया। अब किसकी बारी है? ब्लू की बारी है। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट रीजन की तरफ जो कि है ब्लू। अब देखो यहाँ पे मैंने डायग्राम बना दिया है। अब हमें क्या पता है? अभी मैंने बताया आपको पिछले वाले में कि रेड का जो रेडियस है वो क्या है? 21 है। तो रेड का रेडियस पता चल गया। अब हमें ब्लू का निकालना है। ब्लू का कैसे निकालेंगे? हमें पता है जो ये पट्टी है वो कितनी चौड़ी है, 10.5। तो पूरा टोटल कितना हो गया? 21 प्लस 10.5, तो ये हो गया 31.5। तो ब्लू का रेडियस क्या है? 31.5। देखो यहाँ पे भी सेम चलेगा। अगर मैं पूरे ब्लू सर्कल में से ये रेड वाला पार्ट घटा दूंगी तो ये वाला एरिया आ जाएगा और वही हमें निकालना है, वही हमारा ब्लू पार्ट है, तो वही करेंगे। एरिया ऑफ blue region वो क्या होगा, किसके बराबर होगा, area of blue circle minus area of red circle. तो एरिया ऑफ ब्लू सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, वही सेम फॉर्मूला होता है हर सर्कल के लिए, अलग अलग फॉर्मूला तो होता नहीं है। तो इसका रेडियस मैं मान लूंगी टू। अब आप बोलोगे मैं एरिया ऑफ ब्लू सर्कल भी निकालूंगा, फिर एरिया ऑफ रेड सर्कल निकालूंगा, देन सब्ट्रैक्ट करूंगा, तो इससे बढ़िया है आप कॉमन ले लो। यहाँ पे पाई है, यहाँ पे भी पाई है, जो सेम होता है उसको बाहर निकाल दो। बाहर निकाल दिया, अंदर क्या बचा, आर वन का स्क्वायर, यहाँ बचा are to का स्क्वायर। पाई की वैल्यू होती है twenty two by seven. R one blue circle का रेडियस अभी बताया था क्या है, थर्टी वन पॉइंट फाइव, तो इसका स्क्वायर कर दिया, माइनस का माइनस। Are to मतलब रेड सर्कल का रेडियस, रेड सर्कल का रेडियस क्या था, ट्वेंटी वन, तो यहाँ लिख दिया ट्वेंटी वन का होल स्क्वायर। तो इसे सॉल्व करते हैं। अब देखो thirty one point five into thirty one point five किसके बराबर होगा, nine nine two point two five के माइनस। अब करेंगे ट्वेंटी वन का स्क्वायर, ट्वेंटी वन का स्क्वायर क्या होता है, फोर फोर वन। अब इन दोनों को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, तो आ जाएगा five five one point two five. अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी टू और इसको, तो आ जाएगा one two one two seven point five upon seven. अब इसको सेवन से डिवाइड करना पड़ेगा, तो क्या आएगा, one seven three two point five. ये सेंटीमीटर में चल रहा है सारा, तो आ जाएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। तो जो ब्लू रीजन था उसका एरिया क्या आ गया, one seven three two point five centimetre square. तो ये जो ब्लू पार्ट था उसका भी एरिया आ चुका है। अब किसकी बारी है, ब्लैक वाले की। तो आपको पैटर्न समझ आ गया होगा कि कैसे हम निकाल रहे हैं। तो अब बढ़ते हैं ब्लैक वाले की तरफ। पहले ब्लैक सर्कल ले लो, फिर ब्लैक के अंदर कौन सा सर्कल है, ब्लू, तो ब्लू सर्कल बना दिया। तो ब्लू सर्कल का रेडियस हमने पहले पता किया था, तो ब्लू सर्कल का रेडियस क्या है, थर्टी वन पॉइंट फाइव। और हमें ये पता है बैंड का वो कितना चौड़ी है, टेन पॉइंट फाइव।
तो ये होगा 10.5। इन दोनों को प्लस कर देंगे, इन दोनों को प्लस करेंगे तो क्या आएगा, 31.5 प्लस 10.5, 31 और 10 41 और 0.5 0.5 क्या हो जाएगा 1, तो आ जाएगा 42। तो ब्लैक वाले का रेडियस क्या है, 42। तो यहाँ पे भी सेम सिचुएशन होगी, दोनों के रेडियस हमने पहले पता कर लिए। ब्लैक वाले सर्कल को माइनस कर देंगे ब्लू वाले सर्कल से, तो ये वाला पार्ट आ जाएगा और यही हमें निकालना है। तो इसको साफ तरीके से लिख देते हैं। तो area of black region is equal to में एरिया ऑफ ब्लैक सर्कल, उसमें से माइनस कर देंगे एरिया ऑफ ब्लू सर्कल। तो area of black circle, circle का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। यहाँ पे रेडियस का नाम दे देंगे 1 माइनस पाई आर स्क्वायर, यहाँ पे रेडियस का नाम दे देंगे 2। अब देखो यहाँ पे पाई कॉमन है तो कॉमन ले लेंगे, अंदर बचा आर वन का स्क्वायर माइनस are to का स्क्वायर। हमें पाई की वैल्यू भी पता है और रेडियस की वैल्यू भी पता है, तो लिख देंगे यहाँ पे। पाई की वैल्यू क्या होगी, twenty two by seven, radius one यानी कि ब्लैक सर्कल का रेडियस जो कि है 42, 42 का स्क्वायर। Are to किसका है, ब्लू वाले का, और ब्लू वाले की वैल्यू क्या है, 31.5, 31.5। यहाँ स्क्वायर है तो यहाँ पे भी आ गया स्क्वायर, यहाँ सेम लिख देंगे। अब 42 इंटू 42 क्या होता है, 1764, माइनस का माइनस। अब 31.5 इंटू 31.5 क्या होता है, ये होता है 992.25। अब दोनों को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। 22 बाई सेवन इंटू माइनस करने पे क्या आया, 771.75। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आएगा 16978.5 अपॉन सेवन। अब इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो आएगा 2425.5, ये सेंटीमीटर में चल रहा है तो सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ब्लैक वाला जो पार्ट था उसका एरिया आ गया 2425.5 सेंटीमीटर का स्क्वायर। इसमें मल्टीप्लाई और डिवाइड अच्छे से करना, वरना आपका सारा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। ये क्वेश्चन हार्ड नहीं है, जस्ट इसमें मल्टीप्लिकेशन और डिवाइड में गलती होने के चांस ज़्यादा है। तो ये ब्लैक पार्ट हमने कंप्लीट कर दिया। अब हम जाएंगे व्हाइट वाले में, जो कि हमारा लास्ट है। ये हमारा है White सर्कल और इसके अंदर है क्या है, ब्लैक सर्कल। ब्लैक सर्कल का रेडियस हमें पता है कितना है, 42 है।
बैंड हमें पता ही है टेन पॉइंट फाइव तो वाइट वाले का रेडियस क्या हो जाएगा? तो रेडियस क्या हो जाएगा वाइट वाले का? फोर्टी टू टेन पॉइंट फाइव इसको प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा? फिफ्टी टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर तो सेम जैसे हम सारे निकालते जा रहे हैं, पूरे को अंदर वाले से माइनस कर देंगे तो हमारा ये वाला पार्ट आ जाएगा। तो वही हम कर रहे हैं। तो area of white region white region कौन सा है? ये वाला। एरिया ऑफ़ white region किसके बराबर होगा? Area of white circle minus area of black circle. अब यहाँ आ जाएगा पाई आर वन स्क्वायर, यहाँ आ जाएगा पाई are to square. दोनों के रेडियस अलग है, इसलिए दोनों के नाम भी अलग दे दिए। पाई कॉमन आ जाएगा तो अंदर बचेगा आर वन का स्क्वायर माइनस are to का स्क्वायर। अब यहाँ पे फाइनली हम वैल्यू डाल देंगे। तो पाई की वैल्यू है twenty two by seven. R one क्या है? रेडियस ऑफ़ white सर्कल और रेडियस ऑफ़ white सर्कल क्या है? फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। तो यहाँ लिख देंगे फिफ्टी टू पॉइंट फाइव का स्क्वायर माइनस का माइनस are to क्या है? ब्लैक सर्कल का रेडियस, तो ब्लैक सर्कल का रेडियस क्या है? फोर्टी टू, तो यहाँ आ जाएगा फोर्टी टू का स्क्वायर। अब twenty two by seven same लिख दिया। अब इसको सॉल्व करेंगे। अब इसका स्क्वायर क्या आएगा? Two seven five six point two five और इसका स्क्वायर क्या आएगा? इसका स्क्वायर होगा वन सेवन सिक्स फोर। अब इन दोनों को क्या करेंगे? माइनस कर देंगे। तो यहाँ लिख दिया twenty two by seven into आएगा यहाँ पे, इन दोनों को माइनस करने पे क्या आएगा? Nine nine two point two five. अब ट्वेंटी टू को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो आएगा two one eight two nine point five. अब सेवन का सेवन, अब इसको डिवाइड कर देंगे सेवन से तो आएगा three one one eight point five centimetre का स्क्वायर। तो एरिया ऑफ white region भी हमारा आ गया है। इसमें कुछ नहीं करना था, दो सर्कल लेने थे और उन दोनों को माइनस कर देना था, तो जो हमारा पट्टी बन रही थी उसका हमारा एरिया आ जाएगा। तो फाइनली ये क्वेश्चन खत्म हुआ। ये क्वेश्चन बहुत लेंदी था, इसलिए इसको थोड़ा टाइम लग गया सॉल्व करने में। क्वेश्चन बहुत ईजी है, कोई भी रीजन निकालना है उसके लिए बस दो सर्कल को माइनस करना है, और वो कौन से सर्कल है वो डिपेंड करता है आप कौन सा रीजन निकाल रहे हो। तो ये था मेरा क्वेश्चन नंबर थर्ड। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। जाने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल बिल्कुल मत भूलना। तो अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। I hope आपको सब कुछ समझा गया होगा। Thanks for watching.